Sharjah T ten dream eleven team, A L T versus F D D dream eleven match prediction, Sharjah C B F S T ten dream eleven match prediction. तो दोस्तों शारजाह टी टेन टूर्नामेंट का चौथा क्वार्टर फाइनल मुकाबला A L T versus F D D के बीच में एक बार फिर से शारजाह क्रिकेट स्टेडियम के विकेट पर खेला जाएगा। और यहाँ के विकेट के बारे में बात करें तो दोस्तों एक बैलेंस्ड विकेट रहता है, लेकिन जो एक्स्ट्रा सपोर्ट है दोस्तों वो यहाँ पर बल्लेबाजों को मिल रहा है। लास्ट के खेले गए तीन मैच आप देखोगे तो एन एफ ने दोस्तों एक सौ छह रन बनाए थे और बारह रन से मुकाबला विन किया। उसके बाद दूसरे मैच में एन एफ ने पहले बैट करते हुए सेवेंटी फोर बनाए तो सामने वाली टीम ने मात्र पाँच पॉइंट पाँच ओवर में मुकाबला वह वो नौ विकेट से ईजिली विन कर लिया। और कल लेट नाइट को जो मुकाबला हुआ था वो दोस्तों टाई रहा था। क्यूडे ने भी 99 बनाए और आईजीएम ने भी 99 बनाए। यानी कुल मिलाकर देखा जाए दोस्तों तो हर मैच में सौ के आसपास का जो एवरेज स्कोर है वो नज़र आ रहा है और जो बल्लेबाज है दोस्तों वो पिच को काफ़ी अच्छा इंजॉय यहाँ पर कर रहे हैं। बाकी पिच को लेकर अगर कोई भी अपडेट मुझे मिलती है मैच से पहले तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा हमारे टेलीग्राम में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो लिंक है वो आपको दोस्तों वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं ए एल टी से। आप भी दोस्तों वीडियो को लाइक से स्टार्ट कर देना, क्योंकि आपका जो लाइक होता है दोस्तों वो हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। ए एल टी की टीम ने दोस्तों अब तक पांच मुकाबले खेले हैं, उसमें से शुरू के दो मुकाबले विन किए थे, उसके बाद लास्ट के तीनों मुकाबले दोस्तों ये हार कर आए हैं। सागर कल्याण लगातार टीम के लिए ओपन कर रहे हैं, एक मैच में सत्तर, फिर सोलह और एक मैच में बीस, तीन अच्छी पारी खेली है, दो पारियों में थोड़ा सा फ्लॉप हुए हैं। बॉलिंग में तो दोस्तों ये सिर्फ एक पार्ट टाइम गेंदबाज है जिनसे हम ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगा सकते। खालिद शाह दोस्तों टीम की ओर से अच्छे और अटैकिंग बल्लेबाज हैं, कई बार रन बना जाते हैं, कई बार जल्दबाजी में आउट भी हो जाते हैं। दो पारियों में चालीस और सैंतीस बनाए हैं, दो पारियों में सात सात रन पर आउट हुए हैं। अदनान दानिश है, एक मैच खेला था जिसमें तीन रन बैट के साथ बनाए, बॉलिंग में एक ओवर डाला, आठ रन खर्च के विकेट नहीं मिला। अंश टंडन है दोस्तों, कई बार नंबर चार पर, कई बार नंबर तीन पर आते हैं, हालांकि ज़्यादातर नम-, टॉप ऑर्डर में ही बैटिंग करते हैं। पिछली दो पारियों में चालीस और सत्रह बनाए हैं और कुल मिलाकर दोस्तों कई बार रन बनाते हैं, कई बार नहीं बनाते, एक एवरेज परफॉर्मर बल्लेबाज हैं। इनके बाद सलमान शाहिद हैं जो कि दोस्तों मिड ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं, एक मैच में सत्रह बनाए थे, उसके बाद से बैटिंग बिल्कुल फ्लॉप चल रही है। नासिर अजीज़ है दोस्तों, बैटिंग कुछ खास रहती नहीं, बॉलिंग में शुरू के दो मैच में दोस्तों दो विकेट निकाले थे, उसके बाद लगातार दो मैच में बॉलिंग नहीं मिली, लास्ट मैच में दो ओवर डाले, छब्बीस रन खर्च किए तो यहाँ पर विकेट नहीं मिला। जुबैर जोहेब है दोस्तों, एक अच्छे विकेट टेकर गेंदबाज हैं, लेकिन इस टूर्नामेंट में अभी तक कोई खास इनका यूज़ नहीं किया गया। लास्ट मैच में दो ओवर जरूर डाले थे, लेकिन वहां पर इनको कोई भी विकेट नहीं मिला। मोहम्मद मुदासर टीम के मेन गेंदबाज में से एक है, शुरू के दो मैच खराब रहे थे, लेकिन लास्ट के तीन मैच में दोस्तों इन्होंने चार विकेट निकाले हैं। इकोनॉमी भी काफ़ी अच्छी रही है। अहमद अब्दुल्ला विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, अभी तक दस का आंकड़ा नहीं छू पाए। मोहम्मद समीर है, बैटिंग कुछ खास नहीं है, बॉलिंग में देखा जाए तो कई बार एक तो कई बार दो ओवर कंप्लीट भी बॉलिंग डाल लेते हैं। शुरू के तीन मैच में तो विकेट नहीं मिला था, लास्ट मैच में इन्होंने एक ओवर डाला, पाँच रन खर्च किए और एक विकेट निकाल के दिया। शरीफ असदाउल्ला है दोस्तों, कुछ खास अभी तक इनका बॉलिंग योगदान नहीं रहा है, हालांकि तीन मैच में इन्होंने बॉलिंग की है, सिर्फ मार ही पड़ी है, विकेट लेस रहे हैं। बेंच के प्लेयर में से खालिद इब्राहिम है दोस्तों, इनके ठीक ठाक ऑलराउंडर प्लेयर हैं, इनकी वापसी हो सकती है। एच कौशिक भी दोस्तों अच्छी खासी गेंदबाजी कर लेते हैं, तो क्वार्टर फाइनल मुकाबला है तो टीम इनको भी ला सकती है। तो जो भी चेंज होगा दोस्तों उसकी अपडेट है वो आपको साथ के साथ टेलीग्राम में मिलेगी। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अभी दोस्तों हम एफडीडी के बारे में बात करते हैं, जो कि एक दोस्तों मजबूत टीम रही है। पांच मुकाबले खेले हैं और पांचों के पांचों मुकाबले दोस्तों इन्होंने विन किए हैं। मोहम्मद इमरान टीम के लिए लगातार ओपन कर रहे हैं। शुरू के तीन मैच में चौबीस, बयालीस, पैंतीस बनाए थे, लेकिन लास्ट के दो मैच में सिर्फ एक एक रन पर आउट हुए। वाजिद खान हैं, तीन पारियां काफ़ी अच्छी खेली है, जिसमें तियालीस, तियालीस और लास्ट मैच में साठ रन बनाए। प्लस में दोस्तों ये दो ओवर बॉलिंग भी करवाते हैं। बॉलिंग में पाँच मैचेस के अंदर दोस्तों इन्होंने दो विकेट निकाले हैं। सलमान बाबर वन डाउन खेलते हैं, पहले मैच में बाईस, फिर आठ और लास्ट मैच में सोलह बनाए। शहजाद अली हैं, एक मैच में पारी आई थी नंबर चार पर, तीन रन बनाए, बाकी ज़्यादा बैटिंग वगैरह नहीं आई। मोहम्मद यासिर टीम के कैप्टन हैं, बैटिंग कैप्टन की कुछ खास नहीं है, अभी तक पाँच का आंकड़ा भी नहीं छू पाए, लेकिन बॉलिंग काफ़ी अच्छी करवा रहे हैं। पाँच मैचेस के अंदर दोस्तों अब तक ये सात विकेट अपनी बॉलिंग में निकाल चुके हैं। हैदर अली भट्ट है दोस्तों, लास्ट मैच में परफॉर्म करने का मौका मिला, नंबर छः पे बैटिंग करने आए, इक्कीस रन बैट के साथ बनाए, बॉलिंग में एक ओवर डाला, तेरह रन खर्च किए, विकेट इनको नहीं मिला। अब्दुल रहमान है, दो मैचेस में पारी आई है, नंबर पाँच पर खेले हैं, एक मैच में पाँच बनाए थे, एक मैच में इक्यावन बनाए। मोहम्मद जमशेद दोस्तों अच्छे विकेट टेकर गेंदबाज हैं, पाँच मैचेस के अंदर बॉलिंग की है और दोस्तों अब तक ये पाँच मैचेस के अंदर नौ विकेट निकाल चुके हैं, तो एक बेहतरीन पिक रहेगी। इनके बाद फरहान अहमद हैं, ये भी ज़बरदस्त लाइन और लेंथ के साथ बॉलिंग कर रहे हैं और दोस्तों अब तक पाँच मैचेस के अंदर दस विकेट ये निकाल चुके हैं। इनके बाद मोहम्मद अली लास्ट मैच में खेले थे, कोई खास योगदान नहीं रहा, एक ओवर तेरह रन जीरो विकेट। मोहम्मद इमरान है दोस्तों, लास्ट मैच में खेले और सिर्फ दो ही गेंदें डाली थी जिसमें इनको दो विकेट मिल गए। इसके अलावा दोस्तों इनको अभी तक कोई भी परफॉर्म करने का मौका नहीं मिला हुआ। बेंच के प्लेयर पर इनके रिजवान अमानत अली बैठे हुए हैं जो कि टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, इनको दोस्तों टीम वापसी ला सकती है। सैयद अहमद साकलिन भी दोस्तों अच्छे खासे ऑलराउंडर प्लेयर हैं, तो इनको भी दोस्तों टीम चाहिए तो बैक कर सकती है। तो इनमें से दोस्तों जो भी चांसेस वगैरह होगा वो अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दो लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। अभी दोस्तों हम बात करते हैं डेमो टीम के बारे में। तो विकेट कीपिंग में देखोगे तो मोहम्मद इमरान, खालिद शाह और सागर कल्याण तीनों के तीनों दोस्तों अच्छी पिक हैं और इन तीनों ही प्लेयर्स को दोस्तों मैं स्मॉल लीग में ट्राई कर रहा हूँ।
अब्दुल रहमान भी दोस्तों अच्छा ऑप्शन है, आप ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करके चलना, ये एक अच्छी पिक बन सकती है। बैटिंग डिपार्टमेंट में दोस्तों कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक नहीं है। सलमान बाबर, मोहम्मद इमरान और अंश टंडन तीनों को मैं ट्राई कर रहा हूँ। हालांकि इमरान ने लास्ट मैच में सिर्फ दो ही बॉलें डाली थी, दो विकेट मिल गए, तो ऐसा दोस्तों सरप्राइज बार बार नहीं होता है। तो आप चाहें तो इमरान की ओर ड्रॉप करके किसी अदर प्लेयर के साथ भी जा सकते हैं। हालांकि इतना कोई बड़ा प्लेयर फिलहाल यहाँ पे अवेलेबल तो नहीं है। ऑलराउंडर सेक्शन में जाएंगे तो वाजिद खान और मोहम्मद यासिर को मैं ट्राई करके चल रहा हूँ। इनके अलावा दोस्तों कोई खास प्लेयर यहाँ पे खेलने वाला नहीं है। अगर खेलेगा तो दोस्तों सैयद अहम साकलिन है, वो अच्छी पिक है। खालिद इब्राहिम भी दोस्तों ठीक ठाक प्लेयर हैं, तो इनमें से दोस्तों अगर खेले तो आप ट्राई कर सकते हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट में मोहम्मद जमशेद, फरहान अहमद और मोदासर तीनों दोस्तों मैन गेंदबाज हैं, विकेट टेकर गेंदबाज हैं, तीनों को ट्राई करके चलूँगा। नीचे के ऑप्शन में देखा जाए दोस्तों तो नासिर अजीज़ को आप ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग में, बाकी इतना अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा। तो अभी के लिए दोस्तों ये जो आप स्क्रीन पर टीम देख रहे हैं ये हमारी एक डेमो टीम रहने वाली है। हमारी दोस्तों जो फाइनल टीम होगी वो पूरी तरह से टॉस पे डिपेंड करेगी और टॉस के बाद दोस्तों टीम में जो भी चेंजेस वगैरह होंगे उसकी अपडेट है वो मैं दोस्तों आपको प्रोवाइड करवाऊंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दोस्तों दो लिंक है वो मैंने वीडियो के नीचे मेंशन कर दिए हैं, जहां से आप क्लिक करके सीधा हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। बात कैप्टन और वाइस कैप्टन की करें उससे पहले दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है और वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ भाई की मेहनत के लिए और मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों कैप्टन मैंने यहाँ से वाजिद खान को बना रहा हूँ, वाइस कैप्टन मैंने फरहाद अहमद को बनाया है। इसके अलावा मोहम्मद जमशेद भी दोस्तों आपके लिए अच्छी पिक रहेगी। तो इन तीनों प्लेयर्स को आप स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। ग्रैंड लीग के बारे में बात करें तो दोस्तों खालिद शाह काफ़ी अच्छी पिक रहेगी। इनके अलावा दोस्तों आप यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टन में मोहम्मद यासिर महारवी को बना सकते हैं। ये दोस्तों आपके लिए ग्रैंड लीग की कुछ अच्छी पिक रहेगी। बाकी मेरी फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन और अपडेटेड टीम है वो आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you friends, all the best.